हालो फ्रेंड नमशकार हरहर महादेव जैगोनाता आज हम आपको एक ऐसी गाई का वीडियो आपके सामने लेके आए जो के हमारी बहुत ही अतिप्रिये गाई हैं जिसका नाम कुंदन है जो के जुनागड में हमारे फ्रेंड के पांस से मलाए हुए और जिसकी बचडी की बात की जाए तो बहुत ही अच्छे और शानदार बुल की बचडी है जो के दूद वाले नसल की बचडी है उसका फादर और उसकी जो फादर की मदर है उसका भी milk record बहुत अच्छा रहा है ये गाई मित्रो गुजरात में second number लाई हुई है heavy milk में इसके दो ही थन चालू है इसके total है 8 थन लेकिन दो ही थन चालू है और दो थन का इसका हम एक time का 10 से साड़े 10 किलो दूद एक time का हम लिकाल रहे है आप देख सकते हो और अंतक हमारे वीडियो में बने रहे है ताके हम आपको पूरा वीडियो दिखा सके कि ये वीडियो में जो गाई का पूरा milk है वो आपको दिखा सके और अंत में हम बच्ची को कितना दूद पिलाते वो भी हम आपको दिखाएंगे इसलिए आप देखिये जो हम बाल्टी लेके जो दुद लिकाल रहे है वो बाल्टी 12.5 लिटर की है इसमें से दूद आएगा तो 10.5.5 किलो दूद आएगा बाकी के उपर के जो है वो फीन रहेगे इसलिए आप देख सकते हो पूरा वीडियो अंतक बने रहे है और देखि और देखिए गाई कान में सिंग में सब तरह से बहुत ही बेश्ट है इसके सर है इसकी जो लंबा है वो बहुत ही अच्छी गाई है और इसकी बचडी की बात की जाए तो गाई से भी बहुत ही अच्छी है जितनी बड़ी होगी उतनी सुन्दर होगी इसलिए आप अंतक बने से जो के बहुत ही अच्छे नसल किये और सभी लोग मित्रों कहते हैं कि इतना मिल्क नहीं होता है हम आपको लायू दिखाएंगे जम्नागीर के इसमनागीर गशाला में हमारे पांस काफी सारी इसी गाएं जो के एक टाइम का मिल्क लिकालने वाली हमारे पांस एसी छ्छे से ञाएगे हैं। और जमना गिर गवशाला में अगर जमना की बात की जाए तो जमना के जब चारो थन चालू थे तब इसका एक टाइम काम ने 16 लिटर 300 ग्राम दूट लिका ला था इसलिए हम धम्मा को तयार कर रहे हैं ताकि हमारे पांच जितनी भी हेवी मिल्किंग वाली गाये उसकी काम वाला ले जा सकता है तो भी उसके पांच सब हेवी मिल्किंग वाली रहेगी और उसमें से बेश्ट रिजल मिलेगा और मिल्क का जो रेश्यों बहुत ही अच्छा और बेश्ट रहेगा इसलिए आप देख सकते हो और अंतक बने रहे हमारे वीडियो में थाकि हम इसका मिल्क दिखा सके आपको दिखा सके मित्रो इसका नाम है कुंडल नाम है इसका कुंडल और बहुत ही बेश्ट गाय है यह लंबाई में देखिए उसके कान इसके सिंग बहुत ही सुन्दर और अच्छी गाय है और बहुत ही शांद सबाओ की गाय है इसके आप पैर भी देख सकते हो बहुत तगड़े हैं और बहुत ही हेवी गाये हैं और इसके नाकून भी देखिए ये 6-7 वितर की गाये हैं लेकिन बहुत ही अच्छी हैं और बहुत ही फिटनस में हैं ये थोड़ी दूबली हैं लेकिन हमारे ये जमना गिरगुशाला में आने के बाद ये काफी सारी अच्छी हुई है और बहुत ही अच्छी रहेगी और अभी आगे जाके भी बहुत ही कम गाय होती है तो कि दिखने में सुंदर भी होती है और हेवी मिल्क में भी होती है ऐसी मित्रों बहुत ही कम गाय होती है और हमारे पास सुंदरता भी है और दूध भी है हम आपको हर रोज एक एक गाय का वीडियो दिखाएंगे जो के सब भी मिल्क वाली गाय हैं और सब भी मिल्क वाली का हर रोज एक एक वीडियो हम आपको बताएंगे कि हमारे जमनागीर को शाला में अभी हम जितनी भी गाय हैं मिल्क वाली अगर कोई भी किसान, कोई भी ब्रीडर और कोई भी अच्छा डेरी फार्म वाला, कोई भी अगर गाई लेना जाते तो हमारे इस नमबर पर कॉंटक कीजिए दीखे मिल्ट, मित्रो इसने पूरी बाल्टी बर दी, अभी भी हम इसका मिल्ट लिका लेंगे हम बच्ची को अलग से दूद पिला रहे हैं, उसका कारण है बच्ची का जो थन है वो बहुत ही जाड़ा है, इसलिए उसके मुझ में नहीं आता है इसलिए हम वो अंत में दिखाएंगे कि कैसे बच्ची को मिल्ट पिलाते हैं, वो भी हम आपको दिखाएंगे कि अबसे रफादां कि झाल झाल तूब से कि प्रोंट औरा कि उक्ति है। दिखे इसने दूसरी बार पाला चोड़ा है और हमारे पांस काफी सारी ऐसी गाये हैं जो के सेल के लिए हैं हमारे एक दो जो इधर गवशाला वाले जो हमारे मित्र हैं उनकी काफी सारी गाये सेल के लिए इसलिए आप जल से जल हमारे इस नंबर का कॉंटेक कर सकते हो और रुबरु आप सूरत गुजरात में आ सकते हैं, हमारे गौशाला है प्रॉफर सूरत में और काफी सारी गाया भी सेल के लिए हैं, उनके पास भी उनको पूरी गौशाला जो के तीन से चार लोग ऐसे हैं, जिनको पूरी की पूरी गौशाला सेल के लिए रखिये उसने, इसमें गबन भी हैं प्रेग्नेट भी हैं और दूद्ध वाली गाई भी हैं देखिए इस काम दूसरी बार भी दूद्ध लिकल रहे हैं और बहुत ही दोने में एकदम नाजुक है गाई इसका कोई भी आदमी अगर नया होता है या चोटा बच्चा भी इसका दूद्ध लिकल सके इनी नाजुक है गाई देखिए यह हमारी जमना गिर गुशला की काफे सब भी गाई हैं देख सकते हो आप भी चोटे दो बच्चले और हम आपको दिखा सकते हैं कि हम उसको किस तरह से मिल्क पिलाएंगे अब देखिए देखिए साड़े तीन लिटर का है इसमें साड़े तीन किलो दूद आता है ऐसे हम दो बरके इसको पिलाएंगे बच्चडी को किस दो कि लादा़े टूछ दूट स carbon आपके आपको पिलाएंगेpowered आपक त्रणाे मैं किस तरह से सillaप मात्कशवuleि‬ और वार्णों और लिए और प्लोंपड़ पयोंस कुड़िया